नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे IDFC FIRST BANK LIMITED और आईडीएफसी लिमिटेड के भीतर merger के बारे में एक बहुत शानदार अपडेट आया बाजार क्लोज हो जाने के बाद। उसके साथ साथ क्या आपको ये दोनों में से कोई भी कंपनी की शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए या प्रेजेंट सिचुएशन को बेस करके आपको इग्नोर करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेल में बातचीत करेंगे। फिलहाल देख लीजिए आज आईडीएफसी लिमिटेड की शेयर जहां पे क्लोजिंग दिया लगभग एक सौ नौ रुपये चौहत्तर पैसे पे zero point nine eight percent गिरावट के साथ। दूसरी ओर में IDFC FIRST BANK LIMITED लगातार हमें गिरावट देखने को मिला था, आज भी थोड़ा बहुत नीचे आके क्लोजिंग दिया तिहत्तर रुपये तीन पैसे पे लगभग zero point eight eight percent गिरावट के साथ। दोस्तों आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद लगभग वही पौने पाँच बजे के आसपास, यहाँ पे आप देख सकते हो टाइम है न्यूज़ की चार बज के इक्यावन मिनट पे पब्लिश हुआ, तो लगभग वही साढ़े चार बजे का न्यूज़ है, ठीक है। तो ये है दोस्तों न्यूज़ की main headline. National company law tribunal यानी NCLT approves merger of IDFC with IDFC FIRST BANK. दोस्तों ये merger का प्रोसेस काफ़ी महीनों से चलता रहा है। अब देखिए merger की प्रोसेस काफ़ी लंबा चौड़ा होता है। एक तो पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की, अ, जो कि अप्रूवल चाहिए, उसके बाद शेयर होल्डर का, आरबीआई का, सेबी का, ये वो फलाना जगह से अप्रूवल मिलने के बाद दोस्तों ये कंप्लीट होता है, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के सुनाता हूँ यहाँ पे एक्चुअली क्या मेंशन किया। The national company law tribunal has approved, मतलब एनसीएलटी द्वारा अप्रूव दे दिया, अप्रूवल दे दिया, approved the merger of IDFC financial holding company limited यानी आईडीएफसी विद आईडीएफसी लिमिटेड, ठीक है, मतलब IDFC FIRST BANK के साथ आईडीएफसी लिमिटेड का merger होगा, अप्रूवल मिल गया एनसीएल की तरफ से, leading to the merger of this combined entity into IDFC FIRST BANK. IDFC report exchange on Wednesday, ठीक है। अच्छा, अब इसके देखिए पहले क्या मेंशन किया, इन मई, मई के महीने पे हमने देखा था सेम अप्रूवल मिला था शेयर होल्डर की तरफ से IDFC FIRST BANK, देखिए approve the merger of IDFC bank with bank, ठीक है, मतलब आईडीएफसी और साथ में ये जो बैंक है मतलब IDFC FIRST BANK, इसके साथ merger होगा। उसके भी पहले हमने देखा था एक अप्रूवल मिला था दिसंबर 2023 में, किसके साथ, मतलब कि-, किसके तरफ से, आरबीआई की तरफ से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से अप्रूवल मिल गया था आईडीएफसी, IDFC FIRST BANK की merger. उसके भी पहले हमने देखा था जुलाई 2023 में जो कि कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की तरफ से अप्रूवल मिला था पहली बार ये सारी कंपनी के merger होगा। और फाइनली दोस्तों आज एनसीएलटी द्वारा भी इसको अप्रूवल मिल गया। अच्छा, किसको फायदा मिलेगा, किसको कितना शेयर मिलेगा, आइए जान लेते हैं। देखिए ये merger की जो स्कीम है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, आईडीएफसी शेयर होल्डर, आईडीएफसी की शेयर होल्डर मिलेगा, ठीक है, will receive 155 share for every 100 share they hold in the bank. क्या मतलब, मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूं। उसके बाद देखिए क्या मेंशन किया, IDFC and IDFC FIRST BANK share both have face value of rupees 10। अब देखिए IDFC share holder will receive 155 share. तो IDFC share holder को कितना शेयर मिलेगा? 155 शेयर मिलेगा। किसके अगेंस्ट में? 100 के अगेंस्ट में। सपोज आप IDFC की शेयर होल्डर हैं, not first bank, IDFC limited की शेयर होल्डर है और आपके पास सपोज 100 की क्वांटिटी पे शेयर है और आप एलिजिबल है ये पाने के लिए, ठीक है, तो आपको दिया जाएगा IDFC first bank limited की 155 क्वांटिटी के शेयर। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है। तो मतलब यहाँ पे एक्चुअली merger होगा, IDFC limited IDFC first bank के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। अब ऐसा क्यों होगा? क्योंकि देखिए अक्सर छोटे कंपनी बड़े कंपनी के साथ मर्ज होता है, मतलब जो छो-, छो-, छोटे एंटाइटी है वो बड़े एंटाइटी के साथ मर्ज होता है। जैसे कि इसके पहले मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देता हूँ। इसके पहले मर्ज हुआ था दो हज़ार I think बाईस में एच डी एफ सी का, H D F C bank और साथ में एच डी एफ सी। अब देखिए दोनों ही बड़े कंपनी था, ऐसा नहीं कि, अ, बट ये दोनों में से सबसे बड़ा कौन था? एच डी एफ सी bank था। तो जिसके चलते एच डी एफ सी जो है मर्ज किसके साथ हो गया? एच डी एफ सी bank के साथ। सेम चीज़ हूबहू कॉपी पेस्ट यहाँ पे होगा। ये दोनों में से बड़े एंटाइटी कौन है? IDFC first bank, जिसका मार्केट वैल्यूएशन कितना? चौवन हज़ार करोड़ के ऊपर। IDFC का कितना मार्केट वैल्यूएशन? सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार करोड़, तो ऑब्वियसली दुगने से भी बहुत ज़्यादा, तिगुना है ना। तो जिसके चलते IDFC limited की शेयर होल्डर को मिलेगा IDFC first bank की शेयर। कितने क्वांटिटी मिलेगा? 155। अब देखिए आपके पास अगर दो, अ, दो सौ है तो उसके दुगना मिलेगा, ठीक है, तो मतलब कितना मिलेगा? 310 के आसपास मिलेगा। तो इसी रेशो में एक्चुअली आपको शेयर क्रेडिट होगा। होपफुली दोस्तों यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो चुका है। फिर भी कोई डाउट्स है कमेंट करके फटाफट बता दीजिए, मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अब प्रॉब्लम कहाँ पे है मालूम है? प्रॉब्लम यहाँ पे है कि IDFC first bank की फाइनेंशियल ग्रोथ लास्ट कुछ क्वार्टर से काफ़ी वीक था, काफ़ी मतलब काफ़ी ज़्यादा ही वीक था। खास करके क्वार्टर वन तो बहुत ख़राब था, बहुत बुरा गया। मतलब आप समझ सकते हो कंपनी की, देखिए मतलब बैंक की, मैं बार बार कंपनी बोल रहा हूँ, तो बैंक की देखिए एक तो इनकम में बहुत अच्छा ग्रोथ था, ईयरली भी क्वार्टरली भी। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे जगह पे थोड़ा बहुत लैक करने के कारण बैंक की जो नेट प्रॉफिट है वो सडनली फॉल कर गया। लास्ट ईयर पे सात सौ पैंसठ करोड़ की प्रॉफिट से सीधा गिर के छः सौ इक्यासी करोड़, इवन क्वार्टरली भी आप देख सकते हो छः सौ इक्यासी करोड़ पे पहुंच चुका है, काफ़ी गिरावट हुआ। जो कि अगर आप देखेंगे इस लेवल पे इसके पहले आया था दो हज़ार तेईस की शुरू शुरू में था, उस टाइम पे माहौल कुछ अलग था। बट आज की डेट में देखिए बैंक्स में एटलीस्ट बहुत अच्छा काम चल रहा है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस हो रहा है। अगर आप देखेंगे भारतीय बैंक्स के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बट उसके बावजूद भी थोड़ा गिर जाना तो ऑब्वियसली शेयर जिस because हमने देखा कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं दे पाया। अच्छा चलिए देख लेते हैं आपकी कारोबार कैसा हुआ आज की डेट पे। सबसे पहले IDFC first bank limited, जहाँ पे एक करोड़ चौरानवे लाख के आसपास शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज आज काफ़ी अच्छा था 41.65% के आसपास। IDFC की बात करें, इसमें आज 42 लैक्स के आसपास शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज काफ़ी हाई था 61.04% के आसपास।
अब देखिए मेरे हिसाब से ना देखिए, क्योंकि आपको IDFC first bank की शेयर मिलेगा और बहुत जल्दी I think ये merger का प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा। मेरे हिसाब से अगर आपको इन्वेस्ट करना है आईडीएफसी में ज़रूरत नहीं है। मेरे हिसाब से IDFC first bank में इन्वेस्ट, क्योंकि देखिए घूम फिर के तो शेयर आपके हाथ में ही आएगा। चाहे आप आज की डेट पे सपोज कोई इन्वेस्टर्स को लगा कि नहीं मैं आईडीएफसी लिमिटेड में इन्वेस्ट करूंगा, तो आप सपोज यहाँ पे 200 क्वांटिटी उठा लिया कुछ सडन इन्वेस्टमेंट के साथ, तो कुछ दिन बाद तो जब ये merger कंप्लीट हो जाएगा आपको तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे 310 क्वांटिटी मिलेगा IDFC first bank तो, तो उससे अच्छा है आप अभी इन्वेस्ट कर दो, तो उतना ज़्यादा प्रोसेसिंग की झंझट में पड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मेरे हिसाब से अगर आपको ये दोनों में से कोई भी बैंक या कंपनी के साथ जाना है, मेरे हिसाब से IDFC first bank में जाना चाहिए। मैं आपको बता दिया फैक्ट के ऊपर बेस करके, ठीक है। वो आपके ऊपर डिसीजन मैं छोड़ देता हूँ, बाकी निर्णय आपके ऊपर लेना है। अच्छा अब चले मैं आपको थोड़ा सा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके थोड़ा सा डिटेल में बातचीत करेंगे इस बारे में। कर लिया IDFC first bank limited की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो रोज पाने के लिए। ओके, तो फिलहाल बात करें IDFC first bank की जो आरएस इंडेक्स है ऑलमोस्ट न्यूट्रल जोन के आसपास दिख रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली शेयर में एक ब्रेकआउट हो सकता है, because यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको थोड़ा और जूम करके दिखाने की कोशिश करूँगा। ये जो रेड कलर की लाइन है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर की लाइन, ये इंडिकेट करता है एक्टिव फिफ्टी डेज की ईएमए को, ठीक है। ब्लू कलर की लाइन इंडिकेट करता है ट्वेंटी डेज की ईएमए को। तो ये जैसे ही यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा ना, मतलब सपोज यहाँ पे इस पर्टिकुलर लेवल पे इसको ब्रेक कर लिया, तो इसे हम बोलते हैं गोल्डन क्रॉसओवर। जैसे कि रिसेंटली हमने देखा tata power में गोल्डन क्रॉसओवर हुआ, उसके बाद नतीजा देखिए आपके सामने। ठीक सेम एक होता है reverse crossover. Reverse crossover का मतलब जब शेयर मतलब जो ट्वेंटी डेज है वो नीचे आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा था, ठीक है। तो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पे अगर एक गोल्डन क्रॉसओवर हो गया तो शेयर में एक अच्छा मूवमेंट हो सकता है। बट हाँ, ऊपर की तरफ कुछ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है, जहाँ पे लास्ट कुछ महीने में हमने देखा बार बार शेयर को रेजिस्टेंस दिया है। एक तो 75 के आसपास बार बार शेयर रिजेक्ट हुआ। अगर सपोज इस लेवल को ब्रेक कर भी लिया ना, 80 के आसपास भी बार बार रिजेक्ट हो रहा है शेयर, ठीक है। अच्छा, नीचे की तरफ सेम चीज़ अगर आप देखेंगे, लास्ट कुछ टाइम से सपोर्ट लेवल भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि 72 से लेके 70 के भीतर शेयर को बार बार सपोर्ट मिल रहा है। अब देखिए एक मतलब जो बैंक की परफॉर्मेंस के ऊपर बेस करके मैं कहूँगा कि इमीडिएटली ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर किसी के पास शेयर है, खास करके आप लॉस में हो, तो इमीडिएटली सेल भी करने की ज़रूरत नहीं है, because इस merger के थ्रू आपको फ़ायदा मिलेगा। जैसे कि आप याद करके देखिए, जिस दिन H D F C bank, H D F C bank की, sorry, H D F C bank दो बार बोल दिया, एच डी एफ सी और H D F C bank की merger हुआ था ना, एक सिंगल एंटिटी हुआ था। नेक्स्ट कुछ महीनों पे एक बहुत शानदार रैली हुआ था, because valuation add हो रहा है H D F C first bank के साथ। तो जिस वजह से मैं कहूँगा आप अगर इमीडिएट मतलब इसके पहले इन्वेस्ट किया तो आपको सेल करने की ज़रूरत नहीं है, एटलीस्ट टाइटली होल्ड करके रखिए। और अगर आपको फ्रेश पोजीशन करना है, मेरे हिसाब से IDFC first bank की परफॉर्मेंस को बेस करके दूसरे बैंक पे देखना चाहिए। और भी अच्छे अच्छे बैंक है, खास करके बड़े बैंक्स को आप देखिए, आईसीआईसीआई बैंक को बहुत प्यारा बैंक है, एक्सिस बैंक को आप देखिए अच्छी बैंक है, ठीक है।
बाकी दोस्तों कोई और डाउट्स है इससे रिलेटेड कमेंट करके पूछिए, कहीं पे आपको समझने में दिक्कत हुआ कमेंट करके पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।